Hello friends, welcome back to my channel TRIKUT VAISHNAVI KITCHEN। आज की रेसिपी कुछ ऐसी रेसिपी है जो बहुत ही टेस्टी है और जिसे हम स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए चलिए चलते हैं वैष्णवी किचन में। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी को हम बनाएँगे दो तरीके से और एक ही रेसिपी है जिसे हम दो तरीके से बनाएँगे और इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही शानदार बनती है ये। और इसको बनाने के लिए कुछ खास ट्रिक्स मैंने इसमें बताई है, तो उन खास ट्रिक को आप ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है वो Lal mirch की रेसिपी है। तो यहाँ पर मैंने ली है लाल। तो इन Lal mirch को हमें क्या करना है, सबसे पहले अच्छे से इसे वॉश कर लीजिए और जब इसे वॉश कर लेंगे आप तो इसे किसी भी कपड़े से साफ़ कर लीजिए। और फिर हम इसको फ्रेंड्स दो तरीके से बनाएँगे। एक तो हम इसको कट करके बनाएँगे, दूसरा हम इसको आ, लंबे ही बनाएँगे। तो सबसे पहले हम इसको दो पीसेस में कट करते हैं। यहाँ पर मैंने इसको दो भाग में डिवाइड कर दिया, उसके बाद में एक मिर्च को लिया है और इसके इस तरह से छोटे-छोटे से पीसेस कर दिए हैं। इसी तरह से आपको करना है। अगर आपको हाथ में मिर्च लगती है तो आप ग्लव्स का यूज़ करें या फिर आप किसी जो किचन सीज़र होती है उसका यूज़ करें। तो इस तरह से हमें सारी मिर्च को इस तरह से कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड किया था ना, तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको कट कर लिया है इस तरह से और आधी मिर्च को मैंने इसी तरह से रखा है। अब इस आधी मिर्च को जो बची हुई है ना, उसको हमें क्या करना है, बीच में से इस तरह से इसमें चीरा लगाना है। तो नाइफ़ से आप इस तरह से कट लगा दीजिए इसमें। और कट लगाने के बाद में ये दोनों तरह की मिर्च जो है हमने तैयार करके रख ली है। अब इसको किस तरह से बनाना है वो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो कई तरीके से बनती है फ्रेंड्स ये जो मिर्च होती है, पर आज के जो मैं तरीका बता रही हूँ उससे आप बनाएँगे तो मार्केट की मिर्च का भी टेस्ट भूल जाएँगे आप। तो ये देखिए, अब मैंने यहाँ पर इन सभी को भी कट कर लिया। अब यहाँ मैंने एक बाउल लिया है, बाउल के अंदर मैंने डाला एक चम्मच कलौंजी और साथ ही में मैंने इसके अंदर डाल दी है थोड़ी सी पीली वाली राई। तो यहाँ पर हमने करीबन दो चम्मच के आसपास पीली राई ली है और उसके बाद में यहाँ पर काली राई का भी मैंने यूज़ किया है। तो मैंने एक चम्मच काली राई और एक चम्मच मैंने जीरा लिया है। एक चम्मच हम दाना मेथी का यूज़ करेंगे और इसके साथ में जावित्री फल है ना, उसे भी हम इसमें ले लेंगे। और इन सभी को हमें क्या करना है, मसालों के साथ में खड़े मसाले जो होते हैं ना, वो भी हम इसके अंदर डाल लेंगे। जावित्री फल और ये जितने भी अपने होते हैं ना, दालचीनी भी है तो उसे भी डाल लीजिए। और ये तेज पत्ता और यहाँ पर दो साबुत Lal mirch भी मैंने ली है। इसके बाद में हम इसको तवे के ऊपर थोड़ा ड्राई रोस्ट करेंगे। ज़्यादा नहीं करना है कि ये जल जाए मसाले, इतना ही करना है कि थोड़ी सी इसमें से खुशबू आने लग जाए।
तो इतना रोस्ट करेंगे हम इसको और कंटिन्यू चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम लो रखें या मीडियम रखें, हाई फ्लेम भी ये जल सकते हैं। तो इस तरह से इसको रोस्ट करने के बाद में मैंने इन सभी को निकाल लिया है, तवे से नीचे उतार लिया है, एक ग्राइंडिंग जार लिया है, जिसके अंदर मैंने ये सारे मसाले और सौंफ भी मैंने इसी के साथ रोस्ट कर ली है, उसे भी मैंने इसमें डाल दिया है। बिना सौंफ के तो टेस्ट ही नहीं आएगा ना, तो मैंने सौंफ को भी ड्राई रोस्ट कर लिया था। और उसके बाद में मैंने इसको दरदरा पीस लिया है, देखिए कुछ इस तरह से। और दरदरा पीसने के बाद में मैंने यहाँ पर ये जो मसाले हैं, जैसे ही मैंने इसको खोला ना, इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। आप भी एक बार इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, इस तरह से बना के देखिएगा आप। जो मैं लाल मिर्च की रेसिपी बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर मैंने इन मसालों को निकाल लिया है एक बाउल के अंदर। और अब इसके बाद में हम ना इसके अंदर कुछ मसाले और मिक्स करेंगे, जैसे लाल मिर्च पाउडर। तो मैंने यहाँ पर लाल मिर्च की जो है एक चम्मच ली है, आधी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है और साथ ही में एक चम्मच धनिया पाउडर भी मैंने इसमें यूज़ किया है। और नमक डाल देंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो जो मसाला है ना उसके अकॉर्डिंग ही हम नमक डालेंगे। यहाँ पर मैंने तीन से चार चम्मच सरसों के तेल को गर्म करके हल्का गुनगुना करके इसमें डाल दिया है और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। आ, हल्का गुनगुना यानी कि थोड़ा सा तेज़ गर्म होना चाहिए कि इसमें डालते ही थोड़े से मसाले जो है खुशबू में आने लग जाएंगे, इससे खुशबू आ जाएगी। यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया है अमचूर पाउडर। देखिए तेल इतना होना चाहिए कि पूरे मसाले अच्छे से उसमें मिक्स हो जाए। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें आप एक बड़े नींबू का यूज़ कर कर लीजिए, उसका रस डाल दीजिए। तो ये मसाला हमारा तैयार हो गया। यहाँ पर जो हमने मिर्चियों को कट करके रखा था ना, उसको हम एक दूसरे बाउल में डालेंगे और उसके बाद में इसके अंदर डालेंगे ये मसाला जो हमने बना रखा है। फ्रेंड्स, ऐसे कट करके जब मसाला बनाते हैं ना, यानी कि मिर्ची बनाते हैं ना, अचार बनाते हैं, तो उसमें मसाले की क्वांटिटी कम लगती है। तो इसके अंदर जो हम कट करके बनाएंगे ना, तो इसमें मसाला कम लगेगा, ज़्यादा मसाला नहीं लगेगा। बाकी मसाला हम बनाएंगे दूसरी मिर्चियों के अंदर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, और ये ख़ास बात और है, अगर आप इसको इंस्टेंट खाना चाहते हैं तो इंस्टेंट भी खा सकते हैं, और अगर आप इसको साल भर स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसके अंदर इतना ऑयल डाल दीजिए कि सारी मिर्चियाँ डूब जाए, तो ये पूरे साल भर तक आपकी चलेंगी। तो ये बन गया हमारी कटी हुई लाल मिर्च का अचार। और अब आती है लंबी लाल मिर्च को बनाने का टाइम। तो यहाँ पर जो लाल वाली मिर्च ली थी ना मैंने, जिसको कट करके रखा था, उसके अंदर इस मसाले को हम फिल करेंगे इस तरह से। आप चम्मच से भर सकते हैं तो चम्मच से भर दीजिए, हाथ का यूज़ करना चाहते हैं तो ग्लव्स पहन के उससे भर दीजिए। तो ये इस तरह से मैंने सारी मिर्चियों को अंदर जो है ये मसाला डाल दिया है और ये देखिए इसको अच्छे से फिल करना है कि मसाला अच्छे से पूरी मिर्च के अंदर चला जाए। इसे भी आप इसी तरह से काफ़ी समय तक के लिए स्टोर कर सकते हैं। इसे एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर, जार के अंदर भर के रखना है। जार हमेशा साफ़ सुथरा होना चाहिए। कांच का जार है, बहुत अच्छी बात है, उसे अच्छे से सफ़ेद साफ़ सुथरे कपड़े से पोंछ लीजिए और उसके अंदर इसको भर करके आप रख सकते हैं। तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। जब भी आप खाना सर्व करें किसी को तो उसके अंदर ये अचार सर्व कर सकते हैं। तो ये अपने पास घर पे स्टोर करा हुआ ही रहना चाहिए ताकि कभी भी गेस्ट आए तो आप इस तरह का अचार बना करके मेहमानों को सर्व कर सकते हैं। चाहे पराठे हो, पूड़ी हो या कुछ भी हो, उसके साथ ही परा, ये अचार जो है बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह की रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो कटी हुई लाल मिर्च और साबुत लाल मिर्च का भरा हुआ अचार, ये जो मैंने आज की रेसिपी बताई है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, कमेंट भी करें कैसा।